नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से मुर्गियों के पैसों से murgi palan कर सकते हैं उसके बारे में। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। देखिए साथियों, अगर आप लोग पहली बार murgi palan करने के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आप लोगों को यही सलाह दूंगा कि पहले अवस्था में आप लोगों को ज़्यादा मुर्गियों से शुरू नहीं करना है। पहले अवस्था में आप लोगों को कम से कम मुर्गियों से शुरू करना है और पहले अवस्था में आप लोग लगभग सौ मुर्गियों से शुरू कर सकते हैं। और उन मुर्गियों को पालने के दौरान आप लोगों को ये सीखना है कि मुर्गियों में कौन-कौन से बीमारियां आते हैं, मुर्गियों को किस तरीके से पाला जाता है, मुर्गियों को कैसे सेल किया जाता है, किस तरीके से सेल करने से ज़्यादा मुनाफा होता है, ये सभी ज्ञान आप लोगों को अच्छे से प्राप्त करना है और उसके बाद ही आप लोगों को ज़्यादा मात्रा में murgi palan करना है। देखिए साथियों, पर आप लोगों को उसी प्रजाति के murgi palan करना है जिस प्रजाति के मुर्गियों का डिमांड आप लोगों के वहाँ सबसे ज़्यादा है, जिस प्रजातियों के मुर्गियों को सेल करने में आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होता है। आप लोगों के वहाँ अगर सोनाली मुर्गियों का डिमांड सबसे ज़्यादा होता है तो आप लोगों को करना क्या है, एक दिन के सोनाली के चूजे खरीदना है। और जब आप लोग सोनाली के चूजे खरीदेंगे तो उन्हें दाना पानी देने के बर्तन भी आप लोगों को खरीदना है। और सौ चूजों के लिए आप लोग लगभग तीन दाना का बर्तन और तीन पानी का बर्तन खरीद सकते हैं। और उसके साथ साथ मुर्गियों को खिलाने के लिए आप लोगों को दाना भी खरीदना है। पहले अवस्था में चूजों को प्री स्टार्टर फीड खिलाया जाता है और उसके बाद चूजों को स्टार्टर फीड खिलाया जाता है। तो पहले अवस्था में अगर आप लोगों के पास ज़्यादा पैसा नहीं होता है तो पहले अवस्था में आप लोग लगभग पंद्रह से बीस के जी प्री स्टार्टर फीड खरीद सकते हैं और लगभग पचास के जी के एक बोरा स्टार्टर फीड खरीद सकते हैं। और जब आप लोगों के पास पैसा होगा तब आप लोग फिर से स्टार्टर फीड और फिनिशर फीड खरीद सकते हैं। देखिए साथियों, सौ मुर्गियों को बेचने के लायक बनाने तक आप लोगों का लगभग बीस हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये खर्च होगा। और सोनाली मुर्गियों को एक के जी वज़न होने के लिए लगभग पचहत्तर दिन से लेकर अस्सी दिन लगता है, अगर आप लोग उन्हें अच्छे क्वालिटी के कॉमर्शियल फीड खिलाकर पालते हैं तो। सौ मुर्गियों में से अगर हम मोर्टेलिटी के लिए पाँच माइनस कर देते हैं तब भी पंचानबे मुर्गियां बचते हैं और पंचानबे मुर्गियों में कुछ मुर्गा भी निकलेगा और कुछ मुर्गी भी निकलेंगे। और पंचानबे मुर्गियों में अगर पचास मुर्गी निकलते हैं और पैंतालीस मुर्गा निकलता है तो आप लोगों को करना क्या है, मुर्गियों को सेल नहीं करना है, मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए रखना है और पैंतालीस मुर्गियों मुर्गों में चालीस मुर्गों को सेल कर देना है और पाँच मुर्गों को बाकी मुर्गियों के साथ रखना है। मतलब आप लोगों को पचपन मुर्गियों को रखना है, पचास मुर्गी रखना है और पाँच मुर्गा रखना है और बाकी के चालीस मुर्गों को सेल कर देना है। और एक मुर्गा का वज़न अगर एक केजी होता है तो उस हिसाब से चालीस मुर्गों का वज़न कितना होगा? चालीस केजी। और पर केजी सोनाली मुर्गियों को अगर आप लोग तीन सौ रुपये से सेल करते हैं तो चालीस केजी मुर्गों को सेल करने के बाद आप लोगों को पैसा कितना मिलेगा? बारह हज़ार रुपये। देखिए साथियों, जब आप लोग चालीस मुर्गों को सेल कर देंगे तब आप लोगों को बारह हज़ार रुपये मिलेगा और उसके साथ साथ आप लोगों के पास पाँच मुर्गा और पचास मुर्गियाँ रहेंगे। साथियों, चालीस मुर्गों को सेल करने के बाद जब आप लोगों को बारह हज़ार रुपये मिलेगा तो उस बारह हज़ार रुपये को आप लोगों को ऐसे ही नहीं उड़ाना है। उस बारह हज़ार रुपये से आप लोगों को फिर से सौ सोनाली के चूजे खरीदना है और उसके साथ साथ उन्हें खिलाने के लिए फीड भी खरीदना है। साथियों, सोनाली मुर्गियाँ लगभग साढ़े चार से लेकर पाँच महीने से अंडे देना शुरू करती है और आप लोगों ने जो पहले अवस्था में पचास सोनाली मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए रखा था, वो मुर्गियाँ भी लगभग साढ़े चार महीने से अंडे देना शुरू करेगी और जब से आप लोगों के फार्म में अंडे आना शुरू हो जाएंगे तब आप लोग मुर्गियों के पैसों से murgi palan कर सकते हैं। वो कैसे? देखिए, पचास मुर्गियों में से अगर आप लोगों को एक दिन में चालीस अंडा भी मिलता है और एक अंडे अगर आप लोग दस रुपये में सेल करते हैं तो चालीस अंडों को सेल करने के बाद आप लोगों को पैसा कितना मिलेगा? चार सौ रुपये। और चार सौ रुपये में से कुछ पैसे आप लोगों को अपने पास रखना है और बाकी पैसों से मुर्गियों को फीड खिलाना है और इस तरीके से आप लोग मुर्गियों के पैसों से murgi palan कर सकते हैं। देखिए साथियों, ये तभी संभव होगा जब आप लोग मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए रखेंगे। मुर्गियों को सेल करके जब आप लोग मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए रखेंगे तभी ये संभव हो पाएगा। इसलिए आप लोगों को कभी भी फीमेल मुर्गियों को सेल नहीं करना है। अगर आप लोग सौ मुर्गियां पालन करते हैं तो सौ मुर्गियों में से जो भी मुर्गा निकलता है उन मुर्गों को सेल कर देना है, उनमें से पाँच या छः मुर्गों को रखना है और उसके साथ साथ जो भी फीमेल मुर्गियां होंगे उन सभी फीमेल मुर्गियों को अंडे उत्पादन के लिए रखना है और उन मुर्गियों के अंडे सेल करके मुर्गियों को पालना है। देखिए साथियों, ऐसे अगर आप लोग murgi palan करेंगे तो murgi palan करने में आप लोगों को कभी भी पैसों का दिक्कत नहीं होगा, मुर्गियों को फीड खिलाने में आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बहुत सारे लोग murgi palan तो कर लेते हैं, पर जब मुर्गियां बड़े हो जाते हैं तो उन्हें फीड भी ज़्यादा चाहिए, पर उस समय वो मुर्गियों को फीड नहीं खिला पाते हैं। फीड खरीदने के लिए उनके पास पैसा नहीं होता है, जिसके कारण मुर्गियों का वजन सही से नहीं बढ़ता है और इसी कारण उनका नुकसान हो जाता है। पर अगर आप लोग इन नुस्खों को अपनाकर murgi palan करते हैं तो आप लोगों का कभी भी नुकसान नहीं होगा। तो साथियों, यही थी कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।